इस वीडियो में हम बात करेंगे H I V rapid test के बारे में। आप क्या जानेंगे, H I V rapid test कब करनी चाहिए, इसका window period क्या होता है, H I V rapid test कितनी बार करनी चाहिए, H I V rapid test की accuracy कितनी होती है और इस टेस्ट का खर्चा कितना होता है। इस समय को करने में तीस मिनट से भी कम वक्त लगता है, इसीलिए इसको रैपिड के नाम से जाना जाता है। इस टेस्ट के और भी फ़ायदे हैं कि एक तो तीस मिनट में हो जाता है, छो, छोटी लेबोरेटरी में उपलब्ध है, छोटे गांव और शहर में भी उपलब्ध रह सकता है और ये काफ़ी सस्ता है। टेस्ट कहां पर उपलब्ध होती है? दो ऑप्शन है, एक है प्राइवेट लेबोरेटरी और दूसरा है सरकारी I C T C centre. Private laboratory में इसका खर्चा दो सौ से चार सौ रुपये तक का लग सकता है। सरकारी I C T C centre में यह मुफ्त होता है। अक्सर लोग पूछते हैं कि आई सी टी सी में कौन से किस्म का टेस्ट होता है, तो इसका जवाब है ये रैपिड टेस्ट होता है, वो थर्ड जनरेशन ELISA test है। इसका रिजल्ट एक या उससे कम समय में मिल जाता है। बत्तीस तैंतीस हज़ार दो सौ से भी ज़्यादा I C T C centre Bharat में उपलब्ध है और ये सेंटर आमतौर पर सरकारी अस्पताल में होते हैं। अब ये H I V rapid test का मतलब क्या होता है कि तीस मिनट के कम समय में टेस्ट हो, हो जाता है, तीस मिनट से कम वक्त में हो जाता है। थर्ड जनरेशन ELISA test है और इस टेस्ट को करने के लिए ब्लड की आवश्यकता होती है। इसमें दो टाइप का किट आता है, एक है लाइन टेस्ट जो एक स्ट्रिप जैसा होता है और दूसरा होता है ट्राइडॉट टेस्ट जिसमें तीन डॉट होते हैं। इसमें एक कंट्रोल होता है कि टेस्ट परफॉर्म होने के बाद कंट्रोल का कलर हमेशा डार्क होना ही चाहिए। यदि कंट्रोल का कलर डार्क नहीं है तो टेस्ट को मान्य नहीं गिना जाएगा, दोबारा करना रहता है। और यदि किसी का एच I we one के साइड पर डार्क कलर आता है तो वो एच I V one positive है और किसी को एच I we to के साइड पर डार्क कलर आता है तो वो H I V two positive है। यदि किसी का दोनों आता है तो वो एच I we one और एच I we to दोनों पॉजिटिव है। और इस किट के अंदर जो रखी हुई चीज़ होती है वो होता है एंटीजन। उसको पहले से ही एंटीजन किट के अंदर रखा होता है और जब किसी इंसान के अंदर खून के अंदर एंटीबॉडी होता है तो इन दोनों को एक साथ में जुड़ने से इसका कलर चेंज होता है और उसको पॉजिटिव माना जाता है।
तो क्या पता लगता है इस टेस्ट में? इस, इस टेस्ट में एच I we one और एच I we to के खिलाफ में जो एंटीबॉडी है वो खून के अंदर है कि नहीं वो देखा जाता है। और एंटीबॉडी का मतलब ये है कि किसी इंसान के अंदर जब एच I we का वायरस जाता है तो उसके सामने लड़ने के लिए हमारे शरीर में जो सैनिक बनते हैं उसको एंटीबॉडी कहा जाता है। और इस टेस्ट है वो क्वालिटेटिव टाइप की है, यानी कि इस टेस्ट में आपको पॉजिटिव है या तो नेगेटिव है, एंटीबॉडी है या नहीं है, उतना ही पता चलेगा। कितनी मात्रा में एंटीबॉडी है वो पता नहीं लगता। window period का मतलब क्या होता है? जिस दिन से एच आई किसी इंसान के अंदर एच I we का वायरस गया और वो वायरस हम लेबोरेटरी में साबित कर सके कि इस इंसान को एच I we का वायरस है, उसके लिए कुछ वक्त चाहिए होता है और उसके वक्त के बाद ही हम टेस्ट से हम उसको साबित कर सकते हैं, उससे पहले हम साबित नहीं कर सकते हैं। तो इस जो जो अंतराल है, जो हमको इंतज़ार करना है, उस इंतज़ार को आप window period कहेंगे। और अलग अलग किस्म के टेस्ट का window period अलग अलग होता है, एक जैसा नहीं होता। यहाँ पर हम जो rapid test है उसके window period की बात करेंगे। तो विंडो के पीरियड जो है rapid test का window period है वो तीन महीने का है। इस टेस्ट का window period तीन महीने का है। कुछ और गलत फहमियाँ होती है लोगों में। वो लोग तीन महीने का window period का मतलब एक ये समझते हैं कि तीन महीने के भीतर मुझे टेस्ट कर लेना है, उसके बाद मैं नहीं कर सकता। लेकिन इससे उल्टा होता है कि आपको पहले तीन महीने के अंदर आप रैपिड टेस्ट नहीं कर सकते हो एक्सपोजर का, और उसके बाद आप कभी भी टेस्ट करा सकते हो, चार महीने, चार साल, चालीस साल, कभी भी। और लोग अक्सर पूछते हैं कि एक्सपोजर का तीन साल हो गया है तो विंडो उसके रैपिड टेस्ट काम करेगी कि नहीं करेगी? हाँ करेगी। आप तीन महीने के बाद इस टेस्ट को कभी भी करा सकते हो, चाहे कितना भी समय गया हो। और दूसरा है कि लोग पूछते हैं कि window period सालों तक होता है, इसलिए क्या हमें बार बार टेस्ट कराने की ज़रूरत हो? तो ये बात भी गलत है। window period तीन महीने से ज़्यादा नहीं होता है। और यदि आपने तीन महीने पर एक बार टेस्ट करा लिया है और यदि वो नेगेटिव आ गया है तो उसके बाद आपको किसी किस्म का टेस्ट कराने की आवश्यकता नहीं है। तो इसी रैपिड टेस्ट आपको कब करा सकते हो? तो window period तीन महीने है, इसका मतलब है कि रैपिड टेस्ट आप तीन महीने के बाद कभी भी करा सकते हो। अब पॉजिटिव या तो रिएक्टिव का क्या मतलब होता है? यदि किसी का टेस्ट का रिपोर्ट में पॉजिटिव या तो रिएक्टिव लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब ये है कि उसके खून के अंदर एच I we के सामने लड़ने वाले एंटीबॉडी हाजिर है और इसके लिए उसको एच I we का बीमारी है।
और नेगेटिव या तो नॉन रिएक्टिव आता है तो इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब ये है कि खून में पर्याप्त मात्रा में एंटीबॉडी नहीं है या तो बिल्कुल एंटीबॉडी नहीं है, इसीलिए। और यदि वो टेस्ट उसने तीन महीने के बाद कराया है तो ये कंफर्म हो जाता है कि उस इंसान को एक्सपोजर उस एक्सपोजर से एच I we नहीं हुआ है। कभी कभार रिजल्ट में इंडिटर्मिनेट, इक्विवोकल या तो इनवैलिड लिखा हुआ आता है। तो इसका मतलब ये होता है कि जो भी टेस्ट हुआ है उसमें कहीं प्रॉब्लम है, ना तो वो पॉजिटिव है ना तो वो नेगेटिव है। तो आपको फिर से रैपिड टेस्ट कुछ समय बाद कराना है या तो इससे हायर टेस्ट यानी कि H I V D O या तो पी सी आर वाला टेस्ट आपको अभी कराना है स्टेटस को कंफर्म करने के लिए। अब टेस्ट का रिजल्ट नेगेटिव आए तो क्या करें? यदि आपने आपका रैपिड टेस्ट एक्सपोजर से ती आखिरी जो एक्सपोजर है उससे तीन महीने के बाद कराया है तो आपको आगे कोई टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है, आपका ये रिपोर्ट फाइनल माना जाएगा। और यदि आपने एक्सपोजर से तीन महीने के भीतर ही ये रिपोर्ट करा लिया है तो आपको यह रिपोर्ट दोबारा कराना रहेगा। और वो रिपोर्ट आपको दोबारा कब कराना है कि जब आपका एक्सपोजर का तीन महीने का समय हो जाए तब आपको दोबारा रिपोर्ट एक कराना रहेगा और वो नेगेटिव आने पर उसके बाद आपको कोई रिपोर्ट नहीं कराना है। अब पॉजिटिव आए तो क्या करें? तो आपको दूसरे किस्म की दो और रैपिड टेस्ट जो दूसरे प्रिंसिपल से हो या तो दूसरी कंपनी से हो, दूसरी लेबोरेटरी से हो, वो दो और रैपिड टेस्ट कराना है और तीनों रैपिड टेस्ट नेगेटिव पॉजिटिव आए तब आप कंफर्म माना जाओगे कि किसी इंसान को एच I V positive है। या दूसरा ऑप्शन रहता है कि उस इंसान को जिसका पहला रैपिड टेस्ट पॉजिटिव आया तो उसको कंफर्मेशंस के लिए फोर्थ जनरेशन ELISA test यानी कि H I V D O, H I V combo या तो H I V antigen P twenty four plus antibody के नाम से भी जाना जाता है, वो टेस्ट कराना रहेगा। अक्सर लोग पूछते हैं कि सर मैंने तीन महीने पे रैपिड टेस्ट कराया था, अब नेगेटिव आ गया है तो मुझे वापस कराने की ज़रूरत है या नहीं? तो इसका सीधा जवाब है नो, नहीं, ना। यदि आपका तीन महीने पर रिपोर्ट नेगेटिव आ गया है तो उसके बाद आपको और कोई रिपोर्ट कराने की ज़रूरत नहीं है।
इस टेस्ट की एक्यूरेसी कितनी होती है? यदि आपने window period यानी कि तीन महीने के बाद ये टेस्ट कराया है और यह टेस्ट आपका नेगेटिव आता है तो आपको और कोई रिपोर्ट नहीं कराना होता और इस नेगेटिव रिपोर्ट को कंफर्मेशन के लिए कोई और रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन यदि किसी ने रिपोर्ट कराया है और पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रिपोर्ट को कंफर्मेशन करने के लिए या तो दो और रैपिड टेस्ट या तो इससे हायर जैसे कि फोर्थ जनरेशन ELISA test या पी सी आर टेस्ट या तो वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट कराने की ज़रूरत होती है। लेकिन नेगेटिव वालों को window period के बाद टेस्ट कराया है तो नेगेटिव टेस्ट को कंफर्मेशन के लिए कोई ज़रूरत नहीं होती कोई और टेस्ट की, सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव लोग आते हैं तो उसको वापस रिपीट टेस्ट और कंफर्मेशन टेस्ट की ज़रूरत होती है। और इस टिकट को नियत समय पर ही देखना होता है, रिजल्ट देखना होता है। मान लो किसी टेस्ट का नियत समय विंडो पे जो ऑब्जर्वेशन का टाइम है वो दस मिनट है, तो आप उसको मान लो दो दिन के बाद घर पे जाके देखते हो और उसमें कुछ हल्का सा कलर आता है तो वो गलत है। उसका जो भी हम इसके देखना होता है उसको नियत समय पर ही देखना होता है। नियत समय चला जाए उसके बाद आपको उसका उस किट के अंदर कोई कलर में बदलाव भी आता है तो उसके लिए आपको चिंता नहीं करनी है, वो कोई चिंता वाली बात नहीं है, आप नेगेटिव में से पॉजिटिव नहीं बन रहे हो। और अक्सर लोग पूछते हैं कि ए आर टी इलाज के बाद टेस्ट में कोई बदलाव आएगा, हमारा रिपोर्ट पॉजिटिव है तो नेगेटिव होगा कि नहीं होगा? तो इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे। आपका रिपोर्ट पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही रहेगा। आपका एंटीबॉडी जो बॉडी के अंदर है वो जीवन भर रहता है और एक बार जीवन भर एंटीबॉडी रहने वाला है तो टेस्ट भी हमेशा के लिए पॉजिटिव ही आएगा। मैं H I V AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya. यदि आप मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हो या तो क्लिनिक के अपॉइंटमेंट लेना चाहते हो तो इस व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर कर बुक करा सकते हो। हम हर रोज़ दोपहर को एक बजे एच I V और एड्स पर नया वीडियो रख अपलोड करते हैं या तो लाइव टॉक शो करते हैं। यदि अभी तक आप इस चैनल्स के ज्वाइन कर कर मेंबर्स नहीं बने हैं तो आप एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स के लिए, अतिरिक्त लाभ के लिए इस चैनल्स के मेंबर बन सकते हो। और आखिर में चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you.